देखिए कितना जवर्दस्त भीव आ रहा है और मैं गजल का भीव है साधारन सी बच्ची में सबजी ये एक मेडिसीन बहुत जवर्दस्त स्पाउट डाकर है और मेडिसीन में आप पीजी वगर कर रही है उतना तो नहीं पता है देख रही हो यह है तो यह कैसा फील कैसा हो रहा है इसको नहीं हुआ हम जोड़ दिल के हैं तो थोड़ा सा दिल ठाम करके उसको देखना प्रेगिए है लौ प्रेंड्स वेल्कैम अबिरीव कि यहां से कितना सुन्दर वियू आ रहा है तो अब हम रास्ते को एस्प्लोर करते चल रहे हैं बैंबू ट्रेकिंग तक और पूरे रास्ते एक्स्प्लोर करेंगे रास्ते के वियू भी दिखाएंगे और यह हैं मौनी खाइंग में तो हम लोग मौनी खैंग जा रहे हैं बैंबू ट्रेकिंग के लिए और लोग काते हैं कि मिखालिया आए और बैंबू ट्रेकिंग नहीं किये तो खाक मिखालिया आए इसलिए हम लोग मिखालिया में सबसे फेमस ट्रेकिंग बैंबू ट्रेकिंग और वहां के जी भीव आप दिखिए और गजव का भीव है वहां का पहली वहां पहुंची उसको वहां के भीव भी दिखाएंगे आपको हम आज डावकी से आ रहे हैं और डावकी से हम चले गए थे दरांग में नाइट रिष्टे किये थे और वह बहुत जबरदस था अगर आपने उस ब्लोग को नहीं देखा तो जरूर देखिएगा बहुत जबरदस वहां पर नाइट केम्पिंग हुआ था हमारा और जो वहां पर रिवर में जो हम लोग बात लिये थे और बहुत सारे मस्ती किये थे तो वो भीव बहुत जबरदस वहां का है वो जरूर आप इसले ब्लोग को देख करके आप देख सकते हैं बाकि अभी हम चल रहे हैं बैमो ट्रेकिंग के लिए देखिए रास्ते का भीव वाव वाली फिलिंग आ रही है ये मांटीन पर जो प्ला मैं अक्सर ऐसे देख में मिलेगा तो यहां पर फुरी देर के लिए ब्रेक किये हैं और ब्रेक लिए हैं तो हाँ पर तो सिधा होई आगा बट यहां पर भीव बहुत जबरदस मैंने भी आती में देखा तो आपको हम भीव दिखाना चाहते हैं चलिए आपको ले चलके और मैं गजल का भीव है और बेहा सम बात करना चाहेंगे मेखा ज्यादा इसको इसको इस प्लोड करेंगी चुकि यहां पर तिन-चार सर से है वैसे यह डॉक्टर है एक मेरिशीन की डॉक्टर है तो यह बहुत सारे वह रास्ते में कोई दिकत नहीं है चुकि एक मेरिशीन की बहुत एक्सपॉर्टर है आप एमस में काम की हुए है और यह अभी सिलौंग में है और दो महीने यहां तेर महीन अगरी पर पाच्टा ही है मिलेगी पैसान लिजे टोग हो पाच्टा में है नहीं पी बीडि काथ ने ने बीनेम है यह मैना टूरिस्ग नेम है तो मैं। तो राज परत भाई परत खुलने जा रहे हैं तो यह साधारन से बच्ची में समझी यह एक मेडिसीन बहुत जवरता से स्पाउट डाक्टर है और मेडिसीन में आप पीजी वगरे कर रहे हैं उतना दूब को नहीं पता है लेकिन अभी पीछे का भीव देखा रहे हैं तो यहां उस समय भी आती थी है तब भी चुट्टियों में हमाया करते थे ओवर नाइट जर्नी है तो तो त्रिपुरा वार्सियों से भी हमारा रिक्वेस्ट है कि जब भी आपको चुट्टी मिले वीकेंड्स पे एक बस मिलती ह तो इतना सिंपल सा जर्नी हम लोग स्टुट्रिंट लाइट नो भी आया करते थे तो अब ही लेकिन मेरा सारा मेडिसिन एक तरफ और यह व्यू जो ट्रीटमेंट करता है लोगों का वो एक तरफ यह मिलियर लग रहा है दिखिए यहां से वो जो मने व्यू दिख रहा है अ करते हैं जब डिप्रेशन में होते हैं यह दुखी होते हैं बिमारी होसम कहते हैं जाए एक पहाडो का सेयर करके आए उससे बड़ा मेडिसिन कुछ नहीं है नेचर गारी जब घिस घिस करके चलने लगती है कार है तो इसको क्या करते हैं लोग गिराज में सर्वीसिंग के ले जाते हैं और सर्वीसिंग के बाद जब हाईवे पढ़ाती है तो आप ही जब टूर करने के लिए आई यहाँ यहां पर देखिए तो वन वीक से तर नहीं है जारूर होना चाहिए पुरा मेगाले शिर्फ से लॉंग टूर नहीं करना है पुरा मेगाले स्टेट टूर कर तो पुरा श्टेट यहां पर 35 डिटेंपरेटर से लेकर के 15 15 15 से प्टीश निगी तक टेंपरेटर के फलक्टुएशन मिलेगा अब बलाद इसके बोड़न पर टाव की पर थे वहां पर 30 प्रस ने पर चर था यहां पर 20 एंट 21 है तो यहां पर आईएगा आप पुरा में जाते हैं यहां सो फुर ढ़्यां पर आ कि रहा हम आप जाते हैं यहां से फिर घर काम पर जाते हैं पर उहीं नर्जी आएगई जब गयरे से थारी करती आप हींarius यह एपने काम में एक दम ऊशी गालार्य स्टार के यह आप जहीं सो चलिये कुए घीनगा हम लोग एंध न क तो चलिए आगे और भी व्यू है चलिए चलिए देखिए रास्ते गजब के हैं और व्यू तो चारो तरफ है हम लोग हाइट पर जा रहे हैं रास्ते भी अच्छे हैं और नजारे तो खुबसूरत हैं ही तेकि घायल पहार सब है यह रोट बनाया जा रहा है इसलिए पहार को डैनेमाइट से ब्रश्ट करके और यह कच्रा हटाया जाएगा और रूट का चौरी करन हो रहा है अट्रफ के नजारे जैसे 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 हम आगे बढ़ते जा रहे हैं चटापुजी के तरफ नजारे तो और भी हसीन होते जा रहे हैं क्या भीव है ओफ जवरदस्त रास्ते का भी ब्यूटी देखने बनता है रास्ते में जो रोट साइड जो भीव आ रहा है बहुत अच्छा भीव आ रहा है पस अब रहत जो भीव आने वाला है वो देखे का तो देखते रहा जाएगे दिखलाते हैं में मंजिल की जो ब्यूटी होगी सो होगी मंजिल से असीन हमारे रास्ते हैं और इन वाधियों से चलने का जो मजा है वो इन वाधियों से जाने वाले ही जानते हैं वीडियों में देखे अगर आपको अच्छा लगेगा तो यह आने का जल दिल करेगा कौन-कौन लोग मेहाले ट्रिपर आये हैं और बैंबू ट्रेकिंग के लिए आये हैं वो हमें अमेट बॉक्स में बताईएगा तो मुझे भी पता चलेगा कि कौन-कौन लोग बखाले आये हैं और क्या हमसे मिस्स कर रहा है क्या आपने हमसे अलग अटके दिखा है तो हम अगले प्लैन में उसको एड करेंगे चुकि हम एक बार पोस्ट रेनी सीजन प्लैन कर रहे हैं यहां बखाले ट्रिप का तो जो आपको लग रहा है कि यह भी जाना चाहिए मुझे यह जरूब आप कमेंट करके रताएगे का मैं उसको भी आने वाले प्लाइन में एर कर लूँगा और देखिए यह यह पूरा अगदम बादलों से कवार्ड हो गया है तो यह भी उजवा रहा है वह हम लोग लग रहा है क हम इन बादलों में स्तामाह जाएंगे अख आख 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 गजव लग रहा है अ जह वर्यख भी जब्हुशंब यह बहुत जबरतास दूब्हुशंब बहुत जबरतास पार रहा है हुआ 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 है कि हमारे पीछे वाले रो में सीट वाले रो में कुछ चल रहा है क्या है पीग है? क्या हुआ है? क्या है यहां पर थोड़ा सा गारी रोके हैं यहां पर थोड़ा सा गारी रोके हैं वह अच्छा भीव है आपको मैं भीव दिखाता हूं क्या हुआ हुआ है जो रदास थिए तो इन नजारों को देख रहे हैं आप यह वैली कितना खोबसूरत लग रहा है तो इन इसके बारे में हम आप से जानना चाहते हैं कि आप लोग इसको भीव को देख पा रहे हैं और इसको निहार रहे हैं तो यह कैसा फील कैसा हो रहा है इसको निहारते हुए बहुत अच्छा एक तो मौसम इतना अच्छा है और उपर से ये नजारे और यहां पर अजीब सा एक संगम है एक हाडा पहार दिख रहा है उधर से नीला पहार दिख रहा है और पीछे आकाश और ये धुंद हल्की अल्ग है ये वैली बहुंद खुबसूरत लग रहे है ना यहीं सोच करके लगता है कि धर्टी में स्वर्ग है तो एसा ही कुछ नजारा दिमाग में आता है चुसंदया है कि यहीं सोच करके लगता है किघ स्वर्ग है कि धर्टीप पर ही है तो मिह घarnos खाल देंगे उब खुबसूरत मोमेंट है और कैमीर को कयासा लग रहा ह b nod लगता है कि कि यहां पर आके बहुत खुली ऐंखों से देखिये गा तो हम ठुरी तェ Crash और इन नजानों को थोरा सा हम अब देखिए अब सनलाइट और थोरा सा तेज हो रहा है तो हमारे सामने वाले भी मांटेन जो है और थोरा सा किलियर उसका भीव आ रहा होगा हम थोरा सा आपको अच्छे से इसका भीव दिखाते हैं अब बैंबू ट्रेकिंग के मुकाम पर पहुचना ही वाले हैं और रास्ति कभी है झाल झाल बहुत अच्छा भी रास्ते तो बहुत अच्छा और श्यम रास्ते नजारे बहुत प्यारे सही में हिमालिया के बारे में जो मैं सुनता था काजिंगम यह ब्रीज है और मेखालिया के बारे में जितना सुनता था उससे ज़्यादा खुब्सूरत में खाले हैं अब देखिए क्या ग्रेनरी है एक दम फूरे में चले जाएए आपको 90 परसेंट ऐसा प्लेस मिलेगा रोड मिलेगा कि जिस ब्रीज से खल्लादा हुआ रोड मिलेगा तो इनों तरफ से ग्रेनरी टरच करता हुआ मिलेगा जिस विलेज से विलेज कर रहे हैं पहारी रास्तों पर जो छोटा-छोटा विलेज है वह इतना खुब्सूरत लगता है मुझे तो बहुत अच्छा लगता है आपको कैसा लगता है आप तो मुझे कमेट वक्स में जरूर बताईएगा और बेंबू ट्रेकिंग के लिए कौनकों लोग आए हैं इन रास्तों से आये थे हम थोरा सा 3-4 किलमेटर रास्ता भठके थे थे थो आगे बढ़ गये थे त मुझे पीछे लोटना है तो फिर आगे पीछे हुए थोरा टाइम इसमें ज्यादा लगा बट जल्दी पहुंचना चाहते हैं बैंबू ट्रेकिंग के लिए जिक आ रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है थे कि बैंबू बहुत ज्यादा है यहां का बैंबू का प्लांट म और पूरे जो मैंने ट्रेकिंग है वो इतना जबरदस्त खाई है और उसके उपर से जो बैंबू का जो ट्रेक बना हुआ है उसमें उसको जो बैंडिंग मी किया गया जानता है बैंबू को तो वह भी बैंबू के ही जैसो पार्ट से उसको बैंडिंग मी किया गया है मैंने अगर जहां के देखेंगे लगे एक होट फेल कर गया तो देखने बाले भी अगर न जोर दिल के हैं तो थोड़ा सब धाम करके उसको देखना परेगा क्या का आप अब बी ही जुए अब बी ही ही तो बहुत अच्छा अब और अच्छा लग रहा आपके बैंबु कुछ अलग टाइब का है हम लोग कहां कि बिहारी बैंबु से ये मिखले के बैंबु कुछ अलग टाइब का लगता है चोटा-चोटा बैंबु का पेर भी है तो बहुत खुब स्वरत लग रहा है ऐसे रास्ते हमें मॉलिन नॉंग जो एसी आई क्लीनेश व भी बिलेगा और दोनों तरफ से ग्रम गिंडरी जुका हुआ बीच से रोड बहुत अच्छा लगता है इसे ड्राइविंग का अनंद लेना वाव ये रास्ते को देख से तुम मया आ गया एयो दिखे-दिखे-दिखे-दिखे-दूधे-दिखे-दिखे-दिखे-दिखे- हाँ हाँ यह ब्रीज हम लग प्राउस कर रहे हैं और पस बैम्बू ट्रेक आ ही गया तो यह बैम्बू ट्रेकिंग का प्लेस आ गया है पास में ही यहीं से बैम्बू ट्रेकिंग लिए जाते हैं लोग और हम अब बैम्बू ट्रेकिंग करेंगे चुकि बैम्बू ट्रेकिंग के लिए आए हैं और लोग बोलते हैं कि मिखाल्या आए अब बैम्बू ट्रेकिंग नहीं किये तो खाक मिखाल्या आए तो यह पार्किंग है और हम बैम्बू ट्रेकिंग के लिए जाएंगे यही वह प् यह वीडियो बहुत लंबा हुगा, इसलिए नए व्लोग में आपको फिर से जॉइन करना पड़ेगा, आप जरू जॉइन कीजिएगा तब तक लिए अपना ख्यालक किये, शुरस्तरे ब्रस्तरे मस्तरे, बाबाई भाई साहब, भाई साहब, बाई पास चलेगे इसलिएग, अध़ सकाना ख्यालक करना, तबक मिन काचता है, बाई साहब, बीया रिग गाए, टाइम मैं, से आप पर पर शेक्ति है, वैंस से आप जैना, के लिए जब्शन्हें, भाई भाई, दिए separate बाई झाल